केजीआर आनंद कृष्णा रेड्डी ने कहा कि सभी को कलाकारों को प्रोत्साहित करना चाहिए। रेड्डी कुछ समय से बोलाराम नगर पालिका क्षेत्र में कलाकारों को प्रोत्साहित कर रहे हैं और उन्हें आर्थिक मदद कर रहे हैं।
केजीआर आनंद कृष्णा रेड्डी उन कलाकारों को प्रोत्साहित कर रहे हैं जो पिछले तीस वर्षों से श्रीकाकुलम में रह रहे हैं और ऐसे समय में जब कला गायब हो रही है, वे हैं आनंद कृष्णा रेड्डी कई और कार्यक्रम बनाने और कला से लोगों को खुश करने के लिए अपनी ओर से उनकी मदद कर रहे हैं। उनके पिता कोतवाल जयराम रेड्डी ने कलाकारों को अठारह हजार रुपये में एक हारमोनियम बॉक्स दिया था। कलाकारों की शुरुआत केजीआर आनंद कृष्णा रेड्डी के हाथ हुई। ऐसे समय में जब कलाकार अपनी अस्मिता खो रहे हैं तो इस समय हमें प्रोत्साहित करते हुए और एक हारमोनियम बॉक्स देते हुए मुझे बहुत खुशी हो रही है। आनंद कृष्ण रेड्डी ने धन्यवाद दिया है कि वह आनंद कृष्ण रेड्डी की भलाई को कभी नहीं भूलेंगे।
अलवाल के लोथकुंटा स्क्वायर पर ग्रिल हाउस होटल के कर्मचारियों की लापरवाही के कारण पाँच युवक फूड पॉइजनिंग का शिकार हो गए। पीड़ित परिजनों ने खाद्य निगम से स्वच्छ स्थान पर साफ सफाई न रखने में लापरवाही बरतने वाले ग्रिल हाउस के मालिकों पर कार्रवाई करने की मांग की है।
स्थानीय लोग और पीड़ित इस बात से नाराज है कि उन्होंने एक ऐसे ग्रिल हाउस को लाइसेंस कैसे दिया है जो उपभोक्ताओं को अस्वस्थ कर भोजन परोसकर पैसा कमा रहा है। पीड़ित परिवारों ने दुख व्यक्त करते हुए कहा कि होटल प्रबंधन के लापरवाह रवैये के कारण प्रभावित युवक बीमार पड़ गए। अब भी खाद्य निगम ने जवाब दिया है और लापरवाही बरतने वालों पर कड़ी कार्रवाई करने और लाइसेंस रद्द करने की गुहार लगा रहा है।
बालराम के प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव के उपलक्ष्य में नगर सेवक मोद्दू लच्ची रेड्डी ने बी वाई रेड्डी नगर डिवीजन के तरह दास अंजनेय स्वामी मंदिर में आयोजित होने वाले श्री राम महासाम्राज्य पट्टाभिषेकम कार्यक्रम के निमंत्रण कार्ड जारी किए हैं।
संभाग के विभिन्न मंदिरों में निमंत्रण पत्र देकर सभी को अयोध्या में भव्य राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के अवसर पर श्रद्धालु भक्तों के साथ आयोजित इस कार्यक्रम में भाग लेने के लिए कहा गया है। इस कार्यक्रम में दास्य आंजनेय स्वामी मंदिर के अध्यक्ष राजी रेड्डी, बी एन रेड्डी नगर कॉलोनी के अध्यक्ष पुरुषोत्तम रेड्डी, सोमी रेड्डी, पद्मा रेड्डी, लक्ष्मा रेड्डी, भिक्षापति और अन्य ने भाग लिया।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान पर नगर सेवक कोपुला नरसिम्हा रेड्डी ने मंसूराबाद की श्री प्रसन्न अंजनेय स्वामी मंदिर में एक सेवा कार्यक्रम आयोजित किया।
कोपुला नरसिम्हा रेड्डी ने मंदिर के कई क्षेत्रों की सफाई की। बाद में मंदिर की पानी की पाइपलाइन की सफाई के लिए पंद्रह हजार रुपये का दान दिया गया। इस कार्यक्रम में मंसूराबाद मंडल के लोगों ने भाग लिया।
Telangana के बीजेपी विधायक राजा सिंह को धमकी भरे फोन आए। उन्होंने फोन कर मुझे धमकी दी है कि अगर मैंने श्री राम शोभा यात्रा निकाली तो जान से मार देंगे। राजा सिंह ने इन फोन कॉल्स का जवाब दिया। उन्होंने फोन पर धमकी नहीं दी, हिम्मत है तो सीधे आकर सामना करने की चुनौती दी। राजा सिंह ने इस आशय का एक वीडियो जारी किया है।
इस महीने की 22 तारीख को अयोध्या में होने वाले राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम की पृष्ठभूमि में धमकियां और अहम हो गई है। राजा सिंह को पहले भी धमकी भरे फोन आ चुके हैं। उन्होंने धमकियों के बारे में तत्कालीन डीजीपी को पत्र लिखा था। इसके अलावा राजा सिंह ने खुलासा किया है कि उन्हें पाकिस्तान से भी धमकी भरे फोन आ रहे थे।
कांग्रेस नेता राहुल गांधी के नेतृत्व में भारत जोड़ो न्याय यात्रा रविवार को शुरू हुई। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और सांसद राहुल गांधी ने मणिपुर के तौबल से भारत जोड़ो न्याय यात्रा को हरी झंडी दिखाई।
सड़सठ दिनों में यात्रा 110 जिलों से होकर 6700 किलोमीटर से अधिक की दूरी तय करेगी। राहुल गांधी ने कहा, मैं 2004 से राजनीति में हूं और पहली बार मैं भारत के ऐसे राज्य में गया हूं जहां शासन व्यवस्था चरमरा गई है। उन्होंने कहा कि जिस राज्य को हम मणिपुर कहते हैं वह पहले जैसा नहीं है। पिछले कुछ समय से मणिपुर में बवाल मचा हुआ है। प्रधानमंत्री मोदी के मणिपुर न आने को लेकर उनकी आलोचना हो रही है। मणिपुर बीजेपी और आरएसएस के भेदभाव का उदाहरण है। कुछ लोग सवाल कर रहे हैं कि न्याय यात्रा क्यों? हम अन्याय के समय में है, इसलिए हम न्याय यात्रा के दौरान इस पर सवाल उठाएंगे। राहुल गांधी ने साफ कर दिया।
बीआरएस पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष केटीआर ने कहा कि Telangana में कांग्रेस को मारने की राजनीति अमान्य है। केटीआर ने कोल्हापुर में कांग्रेस नेताओं द्वारा मारे गए सेवानिवृत्त सेना जवान मल्लेश के परिवार को सांत्वना दी। उन्होंने मल्लेश के परिवार के साथ खड़े रहने का वादा किया और पार्टी की ओर से पाँच लाख की वित्तीय सहायता दी।
उन्होंने मल्लेश की तस्वीर पर पुष्पांजलि अर्पित की और मल्लेश की पत्नी, बच्चों और परिवार के सदस्यों से बात की और मनोबल बढ़ाया। केटीआर ने आश्वासन दिया है कि पार्टी मल्लेश के बच्चों की पूरी जिम्मेदारी लेगी। पार्टी की ओर से उन्हें पाँच लाख की आर्थिक सहायता दी गई। सेवानिवृत्त सेना के जवान मल्लेश अहरनीसालू ने कहा कि उन्होंने पार्टी की जीत के लिए काम किया। बीआरएस ने एक समर्पित कार्यकर्ता खो दिया है। केटीआर ने इस बात पर दुख व्यक्त किया है कि Telangana राज्य में राजनीतिक गुटबाजी और हत्या की राजनीति पहले कभी नहीं शुरू हुई है। उन्होंने चेतावनी दी कि उनकी पार्टी के कार्यकर्ताओं पर हमले बर्दाश्त नहीं किए जाएंगे। केटीआर ने कहा कि पूरी पार्टी प्रत्येक कार्यकर्ता का समर्थन करेगी।
Telangana जन समिति के अध्यक्ष कोदंडराम ने याद दिलाया कि पुरानी पेंशन सरकार की जिम्मेदारी है और नई पेंशन नीति पूरी तरह से बाजार के उतार चढ़ाव के आधार पर लागू की जाएगी। हैदराबाद सोमाजीगुड़ा प्रेस क्लब ने सीपीएस को खत्म करने और ओपीएस लागू करने के लिए गोलमेज बैठक का आयोजन किया।
इस कार्यक्रम में टीजेएस अध्यक्ष कोदंडराम, वरिष्ठ कांग्रेस नेता मल्लू रवि सहित विभिन्न जिलों से नौकरी शिक्षक संघों के नेताओं ने भाग लिया। वरिष्ठ कांग्रेस नेता मल्लू रवि ने आश्वासन दिया है कि पुरानी पेंशन को बहाल करने के लिए वह इस मामले को मुख्यमंत्री के ध्यान में लाएंगे। आचार्य कोदंडराम ने सुझाव दिया है कि कर्मचारियों के पैसों को कॉरपोरेट क्षेत्र में गिरवी रखना उचित नहीं है।
कामारेड्डी विधायक वेंकटरमन रेड्डी ने कहा है कि राम को सर्वव्यापी बताने वाली कांग्रेस पार्टी का अयोध्या प्राण प्रतिष्ठा में शामिल न होने का बयान उनकी खोखली धर्मनिरपेक्षता का सबूत है। उन्होंने राहुल गांधी के कानूनी अभियान को निरर्थक बताते हुए आलोचना की।
उन्होंने कहा कि अगर वह जहीराबाद संसद में कामारेड्डी की तरह एक नई नीति के साथ सफल होते हैं तो पार्टी को एक उपहार देंगे। पार्टी नेतृत्व समय पर विधायक दल के नेता के चुनाव की घोषणा करेगा।
पटानचेरू में संक्रांति पर्व मनाने के लिए एमडीआर फाउंडेशन के तत्वावधान में पतंग महोत्सव का आयोजन किया गया। पटानचेरू विधायक गुडे महिपाल रेड्डी ने मार्केट यार्ड परिसर में आयोजित पतंग उत्सव का उद्घाटन किया।
इस मौके पर गोडे महिपाल रेड्डी ने पतंग उत्सव में हिस्सा लिया और पतंग उड़ाकर सभी का उत्साह बढ़ाया। इस कार्यक्रम में पटानचेरू कृषि बाजार समिति के अध्यक्ष विजय कुमार, बीआरएस पार्टी टाउन अध्यक्ष अफजल, वरिष्ठ नेता गोडे मधुसूदन रेड्डी, एमडीआर युवा सेना के मुख्य सलाहकार पृथ्वीराज, अध्यक्ष मधु और अन्य ने भाग लिया।
संक्रांति पर्व के अवसर पर सिकंदराबाद विधानसभा क्षेत्र के सीतापाल मंडी मंडल में रंगोली प्रतियोगिता एवं पतंग महोत्सव का आयोजन किया गया। इन समारोह में सिकंदराबाद निर्वाचन क्षेत्र भाजपा महाकाली जिला महासचिव मेकला सारंगपानी मुख्य अतिथि थे।
इस दौरान रंगोली प्रतियोगिताओं के विजेताओं को पुरस्कार दिए गए। सारंग पानी ने कहा कि सभी लोगों को जाति और धर्म से ऊपर उठकर हिंदू परंपराओं का सम्मान करते हुए और संक्रांति मनाते हुए त्योहारों को बड़े उत्सव के साथ मनाना चाहिए।
सिकंदराबाद मुंडा मार्केट आरपी रोड स्थित श्री लक्ष्मी नारायण स्वामी मंदिर द्वारा आयोजित लक्ष्मी नारायण स्वामी कल्याणम शोभा यात्रा में मुंडा मार्केट सीआई रामकृष्ण ने भाग लिया।
श्री लक्ष्मी नारायण स्वामी मंदिर के पदाधिकारियों ने सीआई रामकृष्ण को मुख्य पुजारी सीआई ने फूलों की माला पहनाकर सम्मानित किया। इस दौरान स्थानीय लोगों ने बड़ी संख्या में भाग लिया।
सूर्यापेट विधायक जगदीश रेड्डी ने कहा है कि संक्रांति तेलुगु लोगों के साथ साथ हमारे आसपास के तमिल, कन्नड़ लोगों और किसानों द्वारा मनाया जाने वाला त्यौहार है। उन्होंने सूर्यापेट शहर के कई वार्डों में भोगी संबुरास में भाग लिया और पारंपरिक पूजा कार्यक्रम आयोजित किए।
लोगों ने बड़ी संख्या में भाग लिया। बालिकाओं को पतंगे भेंट की गई। जगदीश रेड्डी ने कहा कि संक्रांति हाथ में आई फसल को अन्न में बदलने का महापर्व है। बुरे विचार और कष्ट सभी लोगों भोगों में समाहित हो जाने चाहिए। उन्होंने उन किसानों के लिए शुभकामनाएं दी है जो दोबारा फसल लगाने की कोशिश कर रहे हैं। फसलें अच्छी हों और लोगों को सरकार का सहयोग सही तरीके से मिले। सूर्यापेट निर्वाचन क्षेत्र और संयुक्त नलगोंडा जिले के लोगों को संक्रांति की शुभकामनाएं।
Andhra Pradesh के उप मुख्यमंत्री नारायण स्वामी के खिलाफ बेगम बाजार पुलिस ने मामला दर्ज किया है। इस महीने की आठ तारीख को टीपीसीसी के उपाध्यक्ष मल्लू रवि ने नारायण स्वामी की उस टिप्पणी पर बेगम बाजार पुलिस में शिकायत दर्ज कराई है कि पूर्व मुख्यमंत्री वाई एस राजशेखर रेड्डी की मौत के लिए कांग्रेस पार्टी अध्यक्ष सोनिया गांधी जिम्मेदार थी।
मल्लू रवि की शिकायत के आधार पर बेगम बाजार पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। नारायण स्वामी के भाषण की वीडियो फुटेज की जांच करने के बाद पुलिस ने पुष्टि की कि उन्होंने बिना किसी सबूत के गैर जिम्मेदाराना तरीके से बात की। बेगम बाजार सीआई शंकर ने बताया कि उसके खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया है।
केसीआर शासन के 10 वर्षों और वर्तमान कांग्रेस प्रशासन में सिंचाई परियोजना में एक ही प्रवृत्ति दिखाई देती है। बीजेपी ने आलोचना की है कि पार्टी नेता एनवीएसएस प्रभाकर ने शिकायत की है कि यदि केसीआर अपने फार्म हाउस से शासन कर रहे हैं तो रेवंत रेड्डी दिल्ली से शासन कर रहे हैं।
कांग्रेस सरकार लाखों राशन कार्ड हटाने की कोशिश कर रही है। उन्होंने साफ किया है कि अगर एक भी राशन कार्ड हटाया गया तो बीजेपी पीड़ितों की तरफ से लड़ेगी। इस बात पर आपत्ति जताई गई कि मुफ्त यात्रा की गारंटी देने की कोई स्पष्ट योजना नहीं है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस सरकार छह गारंटी लागू करने में पूरी तरह विफल रही है।
ग्रेटर हैदराबाद शहर की उप महापौर मोती श्रीलता शोभन रेड्डी, बीआरएस श्रम विभाग के अध्यक्ष मोती शोभन रेड्डी ने राज्य के लोगों को संक्रांति और कनुमा उत्सव की बधाई दी है। वह चाहते थे कि मकर संक्रांति का त्यौहार लोगों के जीवन को आनंद और खुशियों से भर दे।
संक्रांति उत्तरायणम का पवित्र मौसम है, जो सूर्य के मकर राशि में प्रवेश के साथ शुरू होता है। इस संक्रांति पर लोग लंबे जीवन, स्वास्थ्य, खुशी, नई रोशनी और यहाँ तक कि नई सफलताओं की कामना करते हैं। लोग सिरी की दौलत और सुख के साथ संतुलित रहना चाहते हैं। डिप्टी मेयर ने अनुरोध किया है कि सभी लोग संक्रांति का त्यौहार खुशी से मनाएं।
Telangana के कृषि मंत्री तुम्मला नागेश्वर राव ने कहा है कि पिछली बीआरएस सरकार में सभी व्यवस्थाएं ध्वस्त कर दी है। कांग्रेस सरकार उन्हें ठीक करने का काम कर रही है। बीआरएस सरकार का अहंकार, लापरवाही और तानाशाही अब नहीं चलेगी।
उन्होंने वरिष्ठ कांग्रेस नेता चिन्ना रेड्डी के साथ हैदराबाद के खैरताबाद में Telangana एग्रीकल्चर ऑफिसर्स एसोसिएशन के नए साल की डायरी विमोचन कार्यक्रम में भाग लिया। उन्होंने कहा कि उन्होंने मंत्री के तौर पर कई विभागों में काम किया है, लेकिन कृषि विभाग उनका अपना विभाग है। उन्होंने कहा कि वह राज्य को कृषि के क्षेत्र में अग्रणी बनाने के लिए कड़ी मेहनत करेंगे और इसे किसान आत्महत्या रहित राज्य बनाएंगे। उन्होंने आश्वासन दिया है कि वह कृषि विभाग के कर्मचारियों की समस्याओं का समाधान करने का काम करेंगे।
स्काई फाउंडेशन के अध्यक्ष संजीव कुमार ने बताया कि तारनाका में स्काई फाउंडेशन द्वारा आयोजित अन्नदान कार्यक्रम ने आज अपना 244वां अध्याय पूरा कर लिया है। उन्होंने चिंता व्यक्त की है कि हैदराबाद शहर में बेघर लोगों की संख्या दिन ब दिन बढ़ती जा रही है।
संजीव कुमार ने दुख व्यक्त किया है कि वे शहर में बिना आश्रय और भूखे रह रहे हैं। उन्होंने कहा कि वे सरकार से उन सभी का समर्थन करने की अपील कर रहे हैं। उन्होंने आश्वासन दिया है कि हमारा फाउंडेशन हमेशा उनके लिए मौजूद रहेगा।
केंद्रीय पर्यटन मंत्री किशन रेड्डी ने कहा है कि भारत विकास संकल्प यात्रा का मुख्य उद्देश्य देश के ग्रामीण लोगों को जागरूक करना और देश के विकास में भाग लेना है। केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी और आर के सिंह ने हैदराबाद के लिंगमपल्ली के लंबाड़ी तांडा इलाके में आयोजित विकासशील भारत संकल्प यात्रा कार्यक्रम में भाग लिया।
केंद्र सरकार की योजनाओं के कार्यान्वयन से संबंधित स्टॉलों का दौरा किया और उनके प्रदर्शन के बारे में जानकारी ली। मंत्रियों ने बताया कि यह यात्रा गरीबों को केंद्र सरकार की योजनाओं का लाभ दिलाने का काम करेगी। सरकार का लक्ष्य है कि देश के सभी लोग सुखी एवं खुशहाल रहे। उन्होंने बताया कि केंद्र देश के विकास में दुनिया के देशों के साथ प्रतिस्पर्धा करने के लिए एक संरचित योजना के साथ आगे बढ़ेगा।
मेडचल जिले के कोमपल्ली में संक्रांति की छुट्टियों के दौरान हादसा हुआ। इंजीनियरिंग के छात्र आकाश की कोमपल्ली एनसीएल नॉर्थ कॉलोनी में पतंग उड़ाते समय गलती से पांच मंजिला इमारत की छत से गिरने से मौत हो गई।
घटना की सूचना मिलने के बाद पुलिस की शुरुआती जांच में पुलिस ने मृतक युवक की पहचान अलवाल थाने में एएसआई के पद पर कार्यरत राजा शेखर के बेटे के रूप में की। राजशेखर के सहकर्मी के बेटे की मौत के बाद अलवाल थाने में मातम छा गया। पटे बशीराबाद पुलिस ने घटना के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
राजनीति में होने वाले घटनाक्रम कुछ नेताओं की कुंडली बदल देते हैं। यह कल्वकुंटला चंद्रशेखर राव केसीआर के विषय में स्पष्ट रूप से साबित हुआ है, जिन्होंने Telangana राज्य के गठन के बाद पहले मुख्यमंत्री के रूप में कार्य किया और रेवंत रेड्डी, जिन्होंने दूसरे मुख्यमंत्री के रूप में कार्यभार संभाला है। संयुक्त Andhra Pradesh में दूसरी बार मुख्यमंत्री का पद संभालने वाले चंद्रबाबू नायडू ने केसीआर को अपने मंत्रिमंडल में न लेकर अलग रखा। इससे नाराज होकर केसीआर ने डिप्टी स्पीकर का पद छोड़ दिया और Telangana आंदोलन शुरू कर दिया। केसीआर ने Telangana आंदोलन को जन आंदोलन में बदल दिया और Telangana के पहले मुख्यमंत्री बन गए। एक राय यह भी है कि अगर चंद्रबाबू ने केसीआर को अपने मंत्रिमंडल में शामिल किया होता तो पृथक Telangana का गठन नहीं होता।
अब कांग्रेस सरकार की मुखिया और Telangana के दूसरे मुख्यमंत्री के रूप में रेवंत रेड्डी ने शपथ ली थी। कुछ ही समय में इस स्तर तक पहुँच गए हैं कि इसके लिए केसीआर ही परोक्ष रूप से जिम्मेदार है। 2014 के चुनाव के बाद एमएलसी चुनाव के दौरान तत्कालीन मुख्यमंत्री केसीआर की कुटिल रणनीति के तहत रेवंत रेड्डी को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया था। अपनी इकलौती बेटी की शादी के अवसर पर रेवंत रेड्डी स्कॉट्स जमानत पे बाहर आए और तुरंत फिर से जेल गए। अगर ये घटना नहीं होती तो रेवंत रेड्डी को इतनी प्रतिकार की भावना नहीं होती। उनकी बेटी की शादी के भव्य तरीके से आयोजित करना असंभव बना दिया और उस दिन की घटनाओं को एक अवसर में बदल दिया। उन्होंने तेलुगु देशम पार्टी से इस्तीफा दे दिया और कांग्रेस पार्टी में शामिल हो गए। उनके आक्रामक स्वभाव और वाकपटुता से प्रभावित होकर राहुल गांधी ने उन्हें पदोन्नति देते हुए टीपीसीसी का अध्यक्ष नियुक्त किया। रूप में रेवंत रेड्डी ने अपनी विश्व रूप दिखाई है। वहीं केसीआर की व्यूह रचनाओं से पतन की ओर से जा रही कांग्रेस पार्टी में रेवंत ने प्राण फूंक दिए। इस पृष्ठभूमि में इधर भारतीय राष्ट्रीय समिति और उधर भारतीय जनता पार्टी द्वारा दी गई रणनीतिक गलतियों के साथ केसीआर के विकल्प के रूप में लोगों ने कांग्रेस पार्टी को पहचाना और समर्थन किया है। साथ ही लोगों ने रेवंत रेड्डी के नेतृत्व की सराहना की। वहीं ताजा चुनाव में कांग्रेस पार्टी को बहुमत मिलने के बावजूद रेवंत रेड्डी को मुख्यमंत्री बनाने से कुछ ताकतों ने दो दिनों तक रोकने की कोशिश की। वहीं कुछ नेताओं जो अपने निर्वाचन क्षेत्र से बड़े पड़ोसी निर्वाचन क्षेत्र में पार्टी उम्मीदवारों को जिताने की कोशिश भी नहीं कर सके। उन्हें मुख्यमंत्री पद के दावेदार के रूप में प्रचारित किया गया। वहीं स्वाभाविक रूप से केसीआर एंड कंपनी को रेवंत रेड्डी का मुख्यमंत्री बनाना पसंद नहीं है। वहीं आश्चर्य की बात है कि Andhra Pradesh के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी भी नहीं चाहते हैं कि रेवंत रेड्डी मुख्यमंत्री बने। वहीं जगन की मन में क्या है ये समझ के भाड़े का मीडिया तुरंत मैदान में उतर आया और ये प्रचार करने लगा कि मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार की समस्या जटिल हो गई है। राहुल गांधी ने वास्तविक नतीजों से पहले कांग्रेस के सत्ता में आने पर रेवंत रेड्डी को मुख्यमंत्री बनाने का फैसला किया। कुछ नेताओं को इस बात की जानकारी है या नहीं, लेकिन कांग्रेस के कुछ विधायक सीएम बनने की आस में दिल्ली गए। वहीं भाड़े की मीडिया ने अपनी भूमिका निभाई। ऐसे समय में राहुल गांधी ने कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिका अर्जुन खड़गे के आवास पे गए और स्पष्ट कर दिया कि मुख्यमंत्री के रूप में रेवंत रेड्डी के नाम की घोषणा बिना किसी शोर शराबे के शाम तक की जानी चाहिए। इसके बाद भट्टी विक्रमार्क और उत्तम कुमार रेड्डी, जिन्होंने मुख्यमंत्री पद की आशा रखने वाले उनके बगल में बैठे और पार्टी के महासचिव के सी वेणुगोपाल ने मुख्यमंत्री के रूप में रेवंत रेड्डी के नाम की घोषणा कर दी है। वहीं आखिरकार रेवंत रेड्डी को मुख्यमंत्री का पद मिल गया है, जिसका उन्होंने लक्ष्य रखा था। ये कहने में कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी कि Telangana की राजनीति में इतनी तेजी से उभरने वाला कोई दूसरा नेता नहीं है। क्या रेवंत रेड्डी उनमें से इतना जुनून और दृढ़ता पैदा करने के लिए केसीआर के प्रति आभारी होंगे या नहीं, यह अलग बात है। विषय में भी केसीआर ने इतनी कृतज्ञता नहीं दिखाई और उल्टा दुश्मनी बढ़ा ली है। वैसे भी रेवंत रेड्डी को जो मनचाहा पद मिला है, अब से उनका सफर कैसा रहेगा, अब सामने क्या चुनौतियां हैं, यह अब बहस का विषय है। रेवंत रेड्डी के आक्रामक स्वभाव और वाक्पटुता के बारे में बहुत से लोग जानते हैं, लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि वह एक गहरे स्वभाव के भी इंसान हैं। वह पहले ही तय कर लेते हैं कि कब क्या करना है, मुख्यमंत्री के तौर पर क्या करना है, इसकी स्क्रिप्ट भी उन्होंने तैयार कर ली है। वहीं संक्षेप में कहा जाए कि रेवंत रेड्डी दिखने में छोटे हैं, लेकिन बुद्धिमत्ता में मोटे हैं। चूंकि कांग्रेस पार्टी को केवल बहुमत ही मिला है, ऐसे में उनके सामने सबसे बड़ी चुनौती सभी विधायकों के बीच तालमेल बिठाकर आगे चलने की है। वहीं पिछले साढ़े नौ सालों में बिना किसी लज्जा के अनेक नेता दल बदल हुए। ऐसे में नेताओं को सत्ता के बिना विपक्ष में रहना बेकार दिखने लग गया। इसके साथ ही ऐसे नेता भी हैं जो अपनी ही पार्टी में मुख्यमंत्री की कुर्सी पर नजर गड़ाए हुए हैं। ये नेता कभी भी बगल में नश्तर बन सकते हैं। वहीं काडियम श्रीहरि के मुताबिक अगर बीजेपी और मजलिस पार्टी के सदस्यों को शामिल कर लिया जाए तो केसीआर की ताकत चौवन हो जाएगी। अगर सीपीआई सदस्यों को शामिल कर लिया जाए तो कांग्रेस की ताकत सिर्फ पैंसठ है। तात्पर्य यह है कि यदि छह सात विधायक एकजुट हो जाए और बाजू की तरफ देख ले तो सरकार गिर सकती है। भले ही रेवंत रेड्डी को राहुल गांधी का कितना भी समर्थन हो, लेकिन अब एकमात्र चीज मायने रखती है कि वह एक विधायकों का समर्थन है। जो नेता चुनाव से पहले बीआरएस में शामिल होने के लिए तैयार थे और केसीआर के साथ गलत समझौता किया, वे भी कांग्रेस पार्टी की ओर से जीते हैं। इस कारण रेवंत रेड्डी के सामने इस समय स्थिर सरकार प्रदान करना आगे कुआं और पीछे खाई जैसी स्थिति है। अब सवाल उठता है कि क्या मुख्यमंत्री अपनी ही पार्टी से चुनौतियों का सामना करने के लिए बीआरएस से दल बदल को प्रोत्साहित करने की कोशिश करेंगे?
वहीं कांग्रेस सरकार गिराने की कोशिश केसीआर बंद नहीं करेंगे, ये बात रेवंत रेड्डी भी अच्छी तरह से जानते हैं। इसके चलते मुख्यमंत्री रेवंत की ओर से बीआरएस की ओर से कुछ विधायकों को कांग्रेस में शामिल कराने की कोशिश की और कर सकते हैं। यदि ऐसा होता है तो रेवंत रेड्डी को दोषी ठहराने की नैतिकता केसीआर बहुत पहले ही खो चुके हैं। वहीं अगले चुनाव तक बीआरएस को नेस्तानाबुद कर बीजेपी एक मजबूत विपक्ष के रूप में उभरने की कोशिश कर सकती है। एक तरह से जितनी मुश्किलें रेवंत रेड्डी को सरकार बचाने की है तो उतनी ही परेशानी केसीआर को अपनी पार्टी को बचाने की है। Telangana राजनीतिक चेहरे पे स्पष्टता पाने के लिए हमें लोकसभा चुनाव का इंतजार करना होगा। वहीं संबंधित पार्टियों का भविष्य अगले तीन से चार महीने में होने वाला है। लोकसभा चुनाव में जनता के फैसले पे निर्भर करेगा। वहीं लोकसभा चुनाव आने वाले हैं और प्रधानमंत्री मोदी के आकर्षण से भाजपा अच्छी खासी सीटें जीत सकती है। वहीं कांग्रेस पार्टी भी अधिकांश सीटें जीतने की कोशिश करेगी क्योंकि वह राज्य में सत्ता में है। इन दोनों पार्टियों के बीच सिर्फ बीआरएस ही फंसा हुआ है। यदि वह सम्मानजनक संख्या में सीटें नहीं जीतती है तो लोकसभा चुनाव के बाद बीआरएस का भविष्य सवालों के घेरों में होगा। अगर केसीआर कुल सत्रह सीटों में से कम से कम छह सीट नहीं जीतती है तो उनके लिए पार्टी को बचाना मुश्किल होगा। इस चुनाव में जीतने वाले उनचालीस विधायकों में से कुछ लोकसभा चुनाव के बाद दल बदल की संभावना अधिक है। कभी एक तरह रेवंत रेड्डी के लिए चुनौती है। उन्होंने मुख्यमंत्री पद संभाले कुछ ही दिन हो गए हैं, लेकिन अभी से ही उनके फैसलों में तेजी दिखने लगी है। समय का सहा पालन कर रहे हैं। वहीं प्रगति भवन का प्रजा भवन में बदल दिया और लोगों को अपनी समस्याएं व्यक्त करने का अवसर दिया है। रेवंत रेड्डी को इस समय प्रजा दरबार लगाने और बिजली विभाग के कामकाज की समीक्षा करने और मंत्री परिषद की पहली बैठक में कुछ सख्ती बरतने और स्मार्ट फैसले लेने के लिए प्रशंसा हो रही है। वहीं शेषाद्री को मुख्यमंत्री कार्यालय का मुख्य सचिव नियुक्त करना उनका एक और अच्छा निर्णय है। वहीं शेषाद्री के एक ईमानदार और सीधे इंसान के रूप में अच्छी पहचान और प्रतिष्ठा है। जब राजशेखर रेड्डी मुख्यमंत्री थे तब शेषाद्री जो रंगा रेड्डी के कलेक्टर के रूप में काम किए थे, वहीं सरकार की नीति से अलग हो गए हैं। वहीं शिवधर रेड्डी को इंटेलिजेंस चीफ नियुक्त करना भी एक सही कदम है। हालांकि यही शिवधर रेड्डी खुफिया प्रमुख थे, तब रेवंत रेड्डी वोट के बदले नोट मामले में फंस गए थे। उसके बाद तत्कालीन मुख्यमंत्री केसीआर को सहज ही शिवधर रेड्डी पर संदेह हुआ और उन्हें बिना किसी महत्वपूर्ण वाले पद पर स्थानांतरित कर दिया गया। फिलहाल रेवंत रेड्डी के पास मुख्यमंत्री के रूप में अपनी स्थिति मजबूत करने और लोकसभा चुनाव में अच्छे नतीजे हासिल करने के लिए केवल तीन से चार महीने का समय है। तब तक इस पार्टी के विधायक और जनता रेवंत रेड्डी पे कड़ी नजर रखेगी। इस दौरान रेवंत रेड्डी को यह दिखाना होगा वह कौन है और उनकी प्राथमिकताएँ क्या है। वहीं रेवंत को ये सिद्ध करना होगा कि वह केसीआर से भी एक बेहतर नेता है। वहीं संयुक्त आंध्र प्रदेश में पदयात्रा करके मुख्यमंत्री का पद हासिल करने वाले राजशेखर रेड्डी भी सत्ता में आने के बाद एक मजबूत नेता के रूप में उभरे हैं। वह राज्य कांग्रेस में एक निर्विवाद नेता बन गए हैं। वहीं मौजूदा स्थिति की तुलना उस स्थिति से नहीं की जा सकती है जब राजशेखर रेड्डी मुख्यमंत्री बने थे। जब वाईएसआर मुख्यमंत्री बने, तब तक कांग्रेस पार्टी में सबसे मजबूत नेता माने जाने वाले नेताओं का निधन हो चुका था। बाकी बचे नेताओं को वाईएसआर ने रौंद कर रख दिया। वहीं जाना रेड्डी और दिवाकर रेड्डी जैसे लोगों को कैबिनेट से हटा दिए गए हैं तो तभी कोई सवाल करने की स्थिति नहीं थी, चूँकि केंद्र में भी कांग्रेस पार्टी सत्ता में थी, इसलिए कोई भी नेतृत्व को अधिकार नहीं करते हैं। अब रेवंत रेड्डी के पास ऐसी कोई लचीलापन नहीं है। मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी ऐसी स्थिति में है जहाँ उन्हें कांग्रेस पार्टी को जीवित रखते हुए खुद को मजबूत करना होगा। वहीं कांग्रेस पार्टी में वरिष्ठ होने के नाते उनका मुकाबला उत्तम कुमार रेड्डी और भट्टी विक्रमार्क से है। वहीं इस कारण मुख्यमंत्री को तब तक विनम्र रहने की जरूरत है जब तक स्थिति उनके पक्ष में ना हो जाए। वहीं कुछ मामलों में जो लोग मुख्यमंत्री के पद पे रहते हैं उन्हें पद पर बने रहने के लिए ऐसे काम करने पड़ते हैं जो वे नहीं करना चाहते। ये स्थिति कांग्रेस पार्टी में अधिक है। यदि आप पिछले कुछ दिनों से मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी को देखें तो वह शांत और सहमति रहने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं मुख्यमंत्री के रूप में उन्होंने जो लक्ष्य तय किए हैं उन्हें हासिल करने का ये सही समय नहीं है। रेवंत रेड्डी को फिलहाल संयम और समन्वय से काम लेना चाहिए। केवल लोकसभा चुनाव तक ही नहीं, उसके बाद भी लोकतांत्रिक शासन प्रदान करने के एक मजबूत नेता बनाने का प्रयास करना होगा। वहीं रेवंत रेड्डी का राजनीतिक जीवन अभी भी दो दशक का है। सरकार को स्थिर करने के अलावा अगर वे इस कार्यालय तक ऐसी ही जारी रखते हैं तो कांग्रेस पार्टी में रेवंत रेड्डी के नेतृत्व को कोई धोखा नहीं होगा। वे एक शक्तिशाली नेता हो जाएँगे। वहीं उम्मीदवारों के चयन के दौरान भी उन्होंने समझौता करने की प्रवृत्ति दिखाई है। वहीं पटेल रमेश रेड्डी को सूर्यापेट में अपने खास व्यक्ति पटेल रमेश पार्टी को टिकट नहीं दिया गया है, लेकिन वे पीछे नहीं हटे। वहीं रेवंत रेड्डी जानते हैं कि लक्ष्यों के प्राप्ति में समझौता करने का कोई आवश्यकता नहीं है। अब मुख्यमंत्री के तौर पर भी वह काफी मेहनत से काम कर रहे हैं। यही वजह है कि मंत्रालयों के बंटवारे में भी उन्होंने पार्टी नेतृत्व के आदेश के मुताबिक ही काम किया है। दरअसल विभागों का बंटवारा मुख्यमंत्री के विवेक पर निर्भर है।